हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Aadhar Study में। दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि रीट का बिगुल बज चुका है। रीट का ही नहीं, अब 2nd Grade और 1st Grade, 2nd Grade की विज्ञप्ति भी आप सबके सामने है और 1st Grade की कुछ दिन में जारी होने वाली है। तो दोस्तों, सभी स्टूडेंट के मन में ये दुविधा पहले भी थी, अब और ज्यादा है कि अब आखिर तैयारी किस एग्जाम की करें, क्योंकि 2nd Grade भी है, रीट भी है और 1st Grade भी है। तो दोस्तों, जहां तक मेरा मानना है, 1st Grade को अगर छोड़ दे तो 2nd Grade और रीट, 2nd Grade और 3rd Grade, इन दोनों भर्ती परीक्षाओं की तैयारी एक साथ की जा सकती है। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि दोनों में कहां समानताएं हैं, आप कैसे दोनों की तैयारी एक साथ कर सकते हैं, रीट की तैयारी कैसे करें, 2nd Grade में कितनी उसमें सिमिलरिटी है, 2nd Grade की तैयारी करें तो रीट में कितना फायदा हो सकता है, इन दोनों पर चर्चा करेंगे। और इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए चाहे रीट हो या 2nd Grade हो, क्या एक सटीक रणनीति हो सकती है, कहां से पढ़े, राजस्थान बोर्ड पढ़े, एनसीईआरटी पढ़े, कोई गाइड ले, कौन सी किताब खरीदे या कौन सी कोचिंग ले, सेल्फ study करे, तो इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। काफी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि कौन सी बुक बेस्ट है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में काफी कुछ आपको एग्जाम की तैयारी करने की सटीक रणनीति आपको मिलेगी। चूंकि study हर स्टूडेंट करता है, लेकिन जो स्मार्ट study करता है वही परीक्षा में सफल हो पाता है। और आप पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, लेकिन वो आप व्यर्थ चीज पढ़ोगे तो वो आपको सफलता नहीं दिला पाएगी। तो जो सही चीज है, कहां से पढ़े, कोचिंग ले या नहीं ले, कोचिंग की आवश्यकता कई स्टूडेंट को नहीं होती, कईयों को होती है, और होती है तो कौन से पॉइंट है, कौन से टॉपिक है, कौन से सिलेबस में बिंदु ऐसे हैं जहां से आप कोचिंग ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो सिलेबस है, इस सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं बात करूंगा कि आप 2nd Grade की तैयारी भी रीट के साथ कैसे कर सकते हैं, और अगर केवल आप रीट की तैयारी करते हो तो उसमें कैसे सफलता अर्जित कर सकते हैं। ये आपका सिलेबस है, चाहे इसको एसएसटी बोलो, चाहे यहाँ पे हिंदी बोलो या इंग्लिश बोलो या संस्कृत बोलो, आप एसएसटी, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत किसी भी स्ट्रीम से एग्जाम दे रहे हो तो ये तो पात्रता परीक्षा है और ये मुख्य परीक्षा है। दोस्तों, पात्रता परीक्षा और मुख्य परीक्षा इन दोनों में भी काफी समानताएं हैं। जैसे बाल विकास और शिक्षा शास्त्र आपके पात्रता परीक्षा में भी है और यहां पर भी आपका शैक्षणिक मनोविज्ञान 20 नंबर का है।
तो ये दोनों जगह है। भाषा प्रथम अगर आप हिंदी से एग्जाम देते हो तो आप हिंदी यहाँ भी पढ़ोगे और विद्यालय विषय का ज्ञान तो आपको हिंदी यहाँ पर भी देखने को मिलेगी 120 नंबर में। द्वितीय भाषा आप कोई भी लैंग्वेज लेते हो तो ये द्वितीय भाषा का रोल यहाँ पर थोड़ा कम है, क्योंकि यहाँ पर आप केवल एक लैंग्वेज लोगे तो द्वितीय भाषा आपको अलग से पढ़नी पड़ेगी। चूंकि ये तो केवल पात्रता परीक्षा है तो इसको इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी है, इसमें केवल आपको उतने ही अंक लेने हैं कि आप पात्र हो पाए। अब सामाजिक अध्ययन की बात करूं मैं रीट के सिलेबस की, तो उसमें ये पॉइंट दिए हुए हैं, ये पॉइंट दिए हुए हैं और ये पॉइंट आपका विद्यालय विषय का ज्ञान, अगर केवल मैं एसएसटी की यहां पर बात करूं तो आपके विद्यालय विषय का ज्ञान इसमें क्या आएगा, इसमें वही आएगा भारत का इतिहास, राजस्थान का इतिहास, भारत की ज्योग्राफी, राजस्थान की ज्योग्राफी, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, ये सब्जेक्ट यहाँ पर विद्यालय विषय में पूछे जाएंगे अगर आप एसएसटी से परीक्षा देते हो तो। लेकिन आप हिंदी से देते हो तो यहाँ पर हिंदी विषय का ज्ञान, व्याकरण का ज्ञान, इंग्लिश से देते हो तो इंग्लिश का ज्ञान, ग्रामर, संस्कृत से देते हो तो संस्कृत, ये विद्यालय विषय में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों काफी समानताएं 2nd Grade के और रीट में अब काफी समानताएं हैं। पहले दुविधा थी कि किसकी तैयारी करें, लेकिन अब ये दुविधा नहीं है। आप 2nd Grade और रीट दोनों की तैयारी बिल्कुल साथ-साथ कर सकते हो। तो ये सिलेबस है, इसमें सबसे ज्यादा जो फोकस हमें करना है वो राजस्थान जीके पर करना है। यहाँ पर 70 नंबर का राजस्थान जीके है रीट में और 2nd Grade में भी है। यहाँ पे भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक ज्ञान राजस्थान जीके का है और 60 नंबर यहाँ पर भी, जिसमें आरटी को छोड़ दे तो करंट भी आपके राजस्थान से पूछे जाएंगे, इंडिया लेवल का भी पूछा जा सकता है, लेकिन राजस्थान का करंट ज्यादा पूछा जाएगा। राजस्थान का सामान्य ज्ञान, भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक के अलावा जो भी पॉइंट बच जाते हैं, जैसे राजस्थान की पॉलिटी है, राजव्यवस्था है, तो वहां पर राजस्थान का सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा। तो राजस्थान पर जीके पर सबसे अधिक फोकस करना है। अब ये कहां से तैयार करें राजस्थान जीके? तो दोस्तों राजस्थान जीके तैयार करने के लिए आपको छह से कक्षा छह से कक्षा ट्वेल्थ तक राजस्थान बोर्ड की किताबें पढ़नी पड़ेगी, जिसमें हमारा राजस्थान नाम से किताब चलती है, वो आपको पढ़नी पड़ेगी। वो उसके अलावा आप गाइड भी ले सकते हैं, कोई भी गाइड लो, उसमें ऐसा नहीं है कि सारे पॉइंट दिए हुए हैं या वो सारा सिलेबस कवर कर लेगा, ऐसा नहीं है। उसके साथ आप कोई भी मार्केट में अच्छी गाइड आपको मिलती है जो आपकी, आपको उसकी लैंग्वेज समझ में आती है तो आप वो परचेज कीजिए और उसमें आपको एक जगह सारा मैटर मिल जाएगा तो उसको वहां से आप तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा राजस्थान बोर्ड आपको पढ़नी पड़ेगी और यहाँ पर जो विद्यालय विषय का ज्ञान है, चाहे आप हिंदी से दे रहे हो, इंग्लिश से दे रहे हो, संस्कृत से दे रहे हो या एसएस से दे रहे हो, तो यहाँ पर आपको राजस्थान बोर्ड की किताबों के साथ साथ एनसीईआरटी पर भी फोकस करना पड़ेगा। चूंकि अब जो स्तर है, परीक्षा का जो स्तर है वो आपने देखा होगा स्नातक स्तर ले रखा है। प्रश्न जो है वो ट्वेल्थ माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्तर के हैं, लेकिन उनके कठिनाई का जो स्तर है वो स्नातक स्तर का सिलेबस में लिखा हुआ है। तो आपको एनसीईआरटी पर भी फोकस करना पड़ेगा, राजस्थान बोर्ड के साथ एनसीईआरटी। और इसके अलावा आप कोई रेफरेंस बुक लेना चाहते हैं, कोई गाइड लेना चाहते हैं तो वो भी आप जरूर परचेज कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग किसकी तैयारी करनी है। अब दोस्तों आप रीट में जो तैयारी करोगे उसमें भारतीय सभ्यता, संस्कृति, समाज, मौर्य, गुप्तकाल, मध्य आधुनिक काल, यही आपके विद्यालय विषय में पूछा जाएगा, खासकर एसएसटी और एसएसटी 2nd Grade वालों को। भारत का संविधान है, लोकतंत्र है, सरकार के कार्य, सरकार के गठन 2nd Grade में भी है, रीट एसएसटी में भी है। हमारी पृथ्वी, हमारा पर्यावरण, भारत का भूगोल, संसाधन, राजस्थान का भूगोल, इतिहास, कला, संस्कृति, ये यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और 2nd Grade में भी है। तो ये सारे चीज इतने कॉमन है, आप कोई एक तैयारी करें, आप अगर 2nd Grade की तैयारी भी अच्छे से जी जान लगाकर करते हैं तो मैं नहीं मानता कि आप रीट में अच्छा स्कोर नहीं कर सकते, आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अब बात आती है कि कोचिंग करें या नहीं करें। तो दोस्तों देखो, कोचिंग करने में आपको राजस्थान जीके का आप कोचिंग लो तो कोई इश्यू नहीं है, कोई फायदा नहीं है। राजस्थान जीके आप वैसे भी कवर कर सकते हो किताबों से। आप अगर हिंदी के हो तो आपको केवल हिंदी की कोचिंग कर सकते हो, आप इंग्लिश से हो तो केवल इंग्लिश की कोचिंग कीजिए, संस्कृत से हो तो केवल संस्कृत की कोचिंग कीजिए, क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आप स्वयं से कवर नहीं कर पाते, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत। अगर आपका विद्यालय विषय आपने स्नातक में हिंदी, इंग्लिश या संस्कृत है तो आप इसकी तैयारी कोचिंग से कर सकते हैं, किसी टीचर से कर सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन से कर सकते हैं।
तो इनमें आपको हेल्प की जरूरत पड़ेगी। बाकी जो भी आप केवल एसएसटी की अगर तैयारी करते हैं तो आप सेल्फ study से भी इन सब मैटर को तैयार कर सकते हैं। चूंकि केवल जीके है तो आपको याद आपको करना है, टीचर जो पढ़ाएगा उसका पढ़ाने का तरीका एक अलग हो सकता है, लेकिन इतना समय नहीं है। मेरा ये मानना है कि रीट की जो मुख्य परीक्षा है वो दिसंबर तक हो सकती है, नवंबर या दिसंबर तक। तो आप राजस्थान जीके और ये आपके एसएस जो सब्जेक्ट है इसके लगभग 500-600 वीडियो आप देख पाओ, उनको याद कर पाओ, फिर खुद से भी आप कोई किताब पढ़ पाओ, तो इतनी संभावना नहीं है, इतना समय नहीं है। तो आप केवल अगर आप हिंदी इंग्लिश संस्कृत से हो तो आप कोचिंग लीजिए, वरना कोचिंग की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा काफी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि क्या एनसीईआरटी भी पढ़नी जरूरी है? तो हाँ बिल्कुल, आप अब एनसीईआरटी पढ़नी जरूरी है, क्योंकि स्नातक स्तर का इसमें कर दिया है तो आपको एनसीईआरटी भी कवर करनी पड़ेगी। इसके अलावा आप कोचिंग भी लोगे, एनसीईआरटी भी पढ़ो, राजस्थान बोर्ड की किताबें भी पढ़ो। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि हमारा पढ़ने में मन नहीं लगता, कितना समय पढ़ें। तो दोस्तों आपको देखो, पढ़ना तो आपको पड़ेगा ही। अब यही टाइम है, सही समय है पढ़ने का। राजस्थान में हर वैकेंसी आएगी, जो भी वैकेंसी इतने दिनों से पेंडिंग थी वो सभी वैकेंसी आएगी। अगर आपको शिक्षक ही बनना है तो तीनों भर्ती परीक्षाएं आपके सामने हैं। अभी नहीं पढ़ोगे तो फिर पढ़ोगे कब? तो देखो, पढ़ना आपको पड़ेगा, याद आपको रखना पड़ेगा। तो पढ़ाई पर पूरा फोकस कीजिए। जितना ज्यादा आप सेल्फ study करोगे उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा। तो रीट तो केवल आप 90 अंक लाने हैं, 60% लानी है, तो ये तो वैसे क्लियर हो जाएगी। इसको ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी है, आपको इंपॉर्टेंस देनी है मुख्य परीक्षा को और 2nd Grade को, दोनों के साथ आप तैयारी कर सकते हैं। कोई भी आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर सकते हैं, घर पर भी पढ़ सकते हैं। तो उसमें आप ऐसा वातावरण चुने जहां पर आपके आसपास के लोग जो है वो भी तैयारी कर रहे हो। आपका जो फ्रेंड सर्किल है वहां पर आप क्वेश्चन डिस्कस करें, कोई भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें। अगर आप केवल सेल्फ study करते हो, कोचिंग नहीं लेते हो, तो भी मेरा ये मानना है कि आप टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिए। उससे आपकी तैयारी कितनी हुई है उसका आकलन कर पाओगे, कहां पर आप कमजोर हैं, इतिहास में कमजोर हो, भूगोल में कमजोर हो, अपने सब्जेक्ट में कमजोर हो, तो उस चीज का आपको पता लग पाएगा। इसलिए टेस्ट सीरीज आप जरूर ज्वाइन कीजिए और फिर उसी पर आप जहां पर कमजोर हो उस सब्जेक्ट को आप मजबूत कीजिए। और काफी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि क्या नोट्स बनाना आवश्यक है? जी हाँ बिल्कुल, आप अपने हैंड रिटन नोट्स बनाइए और उन नोट्स को जब एग्जाम होती है तब रिवाइज कीजिए।
रिवीजन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिवीजन के बिना आप याद नहीं रख पाओगे। तो हर संडे एक दिन फिक्स कर लो, कोई भी सप्ताह में एक वीक फिक्स कर लो, संडे कोई जरूरी नहीं है। उस दिन आप रिवीजन कीजिए, अपना पूरा रिवीजन कीजिए। छह दिन में आप जितना पढ़े हो एक दिन उसका रिवीजन कीजिए, शॉर्ट नोट बनाइए, वो आपके एग्जाम में काम आएंगे। जब परीक्षा होती है तो उससे 10-15 दिन पहले, एक महीना पहले आप केवल उन नोट्स को रिवीजन करके अपना पूरा सिलेबस है उसको कवर कर लोगे तो आपको अच्छा कॉन्फिडेंस रहेगा। तो नोट्स भी खुद अपने हाथ से बनाइए, कहीं से भी आप परचेज करते हो या डाउनलोड करते हो तो वो आपके ज़्यादा काम नहीं आएंगे, क्योंकि आप अपने हाथ से नोट्स बनाओगे वही आपको सही से समझ में आएंगे और वही आप याद रख पाओगे। तो नोट्स अपने खुद बनाइए। जो भी आप पढ़ते हो किताब में कहीं से भी आप पढ़ो, वो आपको कोई भी आपको लाइन इंपॉर्टेंट लगती है तो उसको आप मार्कर से हाईलाइट करते जाइए और फिर उसके बाद आपने जो भी पढ़ा है उसके नोट्स आप बनाएं। फिर आपको किताब वापस देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप केवल नोट्स से अपना रिवीजन कर पाएंगे। तो दोस्तों ये एक स्मार्ट study का तरीका होता है कि आपको रेगुलर रिवीजन करना है, टेस्ट सीरीज देनी है और हैंड रिटन नोट्स आपको खुद के बनाने हैं। तो रीट और 2nd Grade दोनों आप एक साथ निकाल पाओगे। ये तीन चीजें आपको अवश्य करनी है। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, हैंड रिटन नोट्स आपको बनाने हैं और आप जो भी आप पढ़ते हो उसका समय समय पर रिवीजन आपको करना है। अगर आप इन तीन चीजों पर सही से फोकस कर पाओगे तो आप ये एग्जाम आसानी से निकाल लोगे, अच्छे नंबर से आप सिलेक्शन लोगे। तो इन चीजों पर स्टूडेंट क्या करता है, केवल पढ़ता जाता है, पीछे का वापस भूल जाता है, तो वो समस्या नहीं आएगी। और अपना जो आसपास का वातावरण है वो ऐसा ही बनाइए, अपने दोस्त ऐसे बनाइए कि वो भी सीरियस होकर तैयारी कर रहे हो। सिलेबस मैंने आपको बता दिया, काफी समानताएं हैं 2nd Grade में भी और रीट में भी। तो ये आप, ये जो फाइल है ये हमारे Telegram चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हो। Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा भी काफी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि कौन सी गाइड सबसे बेस्ट है। तो दोस्तों मैं किसी गाइड को बेस्ट नहीं बताऊंगा, आपको जो अच्छी लगती है आप वो खरीद के लाइए मार्केट से, एक नहीं दो खरीद के लाइए, लेकिन आप उसको कवर कर पाए ऐसी चीज होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप दोनों गाइड में ही कंफ्यूज हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कोचिंग भी जो आपको समझ में आती है, ऑनलाइन कोचिंग ले सकते हैं, ऑफलाइन ले सकते हैं, लेकिन जहां तक मेरा मानना है ऑनलाइन कोचिंग ज़्यादा बेटर होती है।
समय बचता है उससे, कहीं पर भी आप पढ़ सकते हो, कभी भी पढ़ सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं, इन पर फोकस करना है, ज़्यादा समय नहीं है। 2nd Grade की एग्जाम कभी भी हो सकती है, रीट की दिसंबर या नवंबर में होगी, हो सकता है 2nd Grade पहले हो जाए या बाद में हो। तो ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा मौका है, आप ये मौका न छोड़ें। और जो स्टूडेंट केवल फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करते हैं तो केवल उनको फर्स्ट ग्रेड की ही तैयारी करनी चाहिए, उनको डाइवर्ट नहीं होना चाहिए। अगर आप पहले फर्स्ट ग्रेड की तैयारी में कुछ अंकों से रहे हैं तो केवल फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कीजिए, फिर, फिर आप 2nd Grade और रीट के चक्कर में मत पड़िए, वो भी एक आप आसानी से क्रैक कर सकते हो। तो ये बात है, आप तैयारी अपनी रणनीति हर फील्ड में बनानी आवश्यक होती है, चाहे आप बिजनेस करो, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो, चाहे आप कुछ भी करो, रणनीति हर जगह बनानी होती है। तो आप एक टाइम टेबल बनाइए और इस रणनीति के तहत आप study प्रारंभ कीजिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। दोस्तों, इसके अलावा आप हमारे चैनल से भी फिजिक्स पढ़ सकते हो, उसकी क्लासेस रेगुलर लग रही है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।